नमस्कार दोस्तों, अगर आपकी आँखें भी जादा काम करने से ठक जाती हैं या फिर आप जादा दिर मुबाइल पर बिताते हैं, तो भी आँखों में जलन और सूजन्स ही हो जाती हैं, तो इन कुछ बताई गई एक्सराइजिस और घरेलू उपायों से आप इनको दो मिन उपायों जलन और सूखना या बार बार पानी आना दूंढ़ा दिखाई देने जैसे समस्याएं हो सकती हैं, कुछ आसान सी exercises और उपायों से आँखों की इस थकान को आसानी से दूर किया जा सकता है चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आँखों की exercise के बारे में Eye exercise करने से आँखों की थकान छट से दूर हो जाएगी आँखों की कसरत से आँखों का रख संचालन ठीक रहेगा और आँखों की मासपेश या लचिली बनेगी जिससे ध्यान केंद्रित करने में भी असानी होगी Eye exercise करने के लिए एक pen या फिर pencil को एक हाथ में थोड़ी दूरी पर पकड़ें और दीरे दीरे उसे अपनी और ले आएं और उसे तब तक देखें जब तक की वो आपको एकदम साफ दिखाई दे रही हो अब इसे देखते हुए ही वापस दूर ले जाएं इसे करीब 10 से 15 बार दोहराएं इसके इलावा कुछ सेकेंड के लिए आप अपनी आँखों को clockwise और anti-clockwise भी घुमाएं और फिर कुछ देर का break लेने के बाद अपनी पल को खोचताएं ये exercise लगबग आपको दिन में 4 से 5 बार करनी है अगला है ठंडा पानी अगर आपकी आँखों में तनाफ के साथ साथ सूजन भी हो तो उसे ठंडे पानी से धोएं या फिर बरफ का सेंख लगाएं इसके लिए किसी साफ सूथी साफ कपड़े में कुछ बरफ लपेटें और उसे अपनी बंद आँखों पर थोड़ी थोड़ी तेर के लिए रखें ऐसा करके 5 से 10 मिनट में आपकी आँखों से सूजन चली जाएगी और आँखों में थकान भी नहीं रहेगी अगला है रोस वाटर गुलाब चल तनाव से भरी और थकी आँखों के लिए एक प्राकरतिक रिलेक्सर का काम करता है साथ ही इसके इस्तेमाल से आँखों के नीचे के डाक सरकल भी कम होते हैं और तवचा मुलायम और अकरशक बनती है वहीं गुलाब चल के रोजाना इस्तेमाल से आँखों की नमी भी पनी रहती है अगला है खीरा खीरे के टुकडे रखने से भी आँखों की थकान जल्द ही दूर हो जाएगी इसके कसेले गुण की वज़े से खीरा आँखों के आसपास की थकी मास पेशियों को शान्त करता है उपयोग के लिए बस एक मद्यम अकार के खीरे को 20-30 मिनट के लिए फ्रिज में रखें इसके मोटे वगोल टुकडे काटें और आँखों के उपर रखें इस उपचार को आलू से भी किया जा सकता है अगला है दूद आँखों का दर्द और ठकान दूर करने के लिए भी दूद एक बेहत कारकर तरीका है दूद में मौजूद वसा, सूची और ठकी आँखों के लिए बेहत फायदिमन होता है इस्तिमाल के लिए ठंडे दूद में रूई के एक मद्यम अकार के गोले को कुछ देर डुबोएं और फिर इसे आँखों के आस पास तीरे दीरे मसाज करें मसाज करने के दौरान पलकों को थोड़ी थोड़ी देर के लिए बंद भी करें तो इन आसान सी एक्सराइज और घरेलू उपायों से आप अपनी थकी हुई आँखों को जल्द ही रिफ्लेश कर सकेंगे हमें उमीद है आप इन नुस्कों को और एक्सराइज को अपनाएंगे और अपनी आँखों से थकान को दूर करेंगे अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो थम्स अप का बटन दबा कर हमें बताएं अपने दोस्तों के साथ शेर करें अगर आप ऐसे ही कुछ और उपाय जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें